गुड इवनिंग हमारे क्लास ट्वेल्थ के प्यारे बच्चों। आज हम लोग चलेंगे आपकी लास्ट पोएम जो प्यारे बच्चों आपकी चल रही है आंट जेनिफर टाइगर्स। प्यारे बच्चों ये अंतिम पोएम जो आपकी चल रही है, जो है पोएट्री का आपकी अंतिम पोएम, छठवीं पोएम चल रही है। आज हम लोग देखेंगे इसका रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट Explanation देखेंगे प्यारे बच्चों। एक स्टेंजा का आज हम लोग इसका रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट और Explanation देखेंगे प्यारे बच्चों। इसके पहले जो है इसकी हमने सेंट्रल आइडिया, इस पोएम की सेंट्रल आइडिया कंप्लीट कर चुके हैं। इसके साथ साथ इसकी हिंदी व्याख्या मीन्स हिंदी Explanation प्यारे बच्चों इसकी कंप्लीट हो चुकी है। इसके साथ साथ प्यारे बच्चों आपकी जो है पोएट्री में पांच पोएम पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है, लास्ट पोएम चल रही है और जो है आपका प्रोज का जो है पांच चैप्टर कंप्लीट हो चुका है और सप्लीमेंट्री रीडर अर्थात आपका विस्तास का प्यारे बच्चों तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। मीन्स आपका प्रोज का पांच चैप्टर, पोएम की आपकी पांच पोएम समाप्त हो चुकी है, छठी पोएम चल रही है। इसके साथ साथ विस्तास का प्यारे बच्चों तीन चैप्टर कंप्लीट हो गया है। यदि आपका कुछ भी छूटा हुआ हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है UP board class twelfth English new syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है प्यारे बच्चों, UP board class twelfth English new syllabus करके आपकी अपनी प्लेलिस्ट बनी है, उसमें से जाकर के चेक कर सकते हैं। सारी क्लासें एक सीरियल वाइज लगी हुई है, सारी क्लासें आपको सीरियल वाइज मिल जाएंगी। तो जल्दी से प्यारे बच्चों आज के टॉपिक पे हम लोग आ जाते हैं। इसका जो है एक का हम लोग एक स्टेंजा का, पहले स्टेंजा का हम लोग जो है रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट Explanation देख लेते हैं। ये देखिए प्यारे बच्चों आपका जो है पहला स्टेंजा यही है, आंट जेनिफर टाइगर्स लेकर के सिवालरिक सर्टेनिटी तक है। ये प्यारे बच्चों आपका पहला स्टेंजा है। आज हम लोग इसी पहले स्टेंजा का जो है आज हम लोग जो है क्या देखेंगे, रेफरेंस देखेंगे, कॉन्टेक्स्ट देखेंगे, Explanation. आपके सिलेबस में नहीं है फिर भी आपको एक एक कराए हुए हैं, हर पोएम की आपका एक एक जो है हमने आपको लिखना करा दिए हुए हैं, किस प्रकार से हम रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट Explanation करते हैं, हर पोएम की आपको एक एक कराए हैं। तो इस पोएम का भी जो है आपको एक कराएंगे प्यारे बच्चों। तो जल्दी से पहले इसके हम लोग इसके हिंदी अर्थ को देख लेते हैं, फिर इसके बाद जब इसका रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट Explanation करेंगे तब और अच्छे से समझ में आएगा। पहले इसके हिंदी अर्थ को देख लेते हैं और इसके हिंदी अर्थ को चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और क्लास ट्वेल्थ के सभी बच्चों में शेयर और करेंगे। प्यारे बच्चों जल्दी से इसके हिंदी अर्थ को देख लेते हैं। AuntJennifersTigersPrance across a screen means means क्या हो जाएगा इसका जो है कि आंट जेनिफर के जो टाइगर थे, जो बाघ थे, जो उन्होंने आवरण पे बनाए हुए थे, स्क्रीन मीन्स आवरण, जो उन्होंने आवरण पर बाघ बनाए हुए थे, वे क्या कर रहे थे, प्रांस कर रहे थे, उछल कूद कर रहे थे। मीन्स आंट जेनिफर के जो बाघ आवरण पर उन्होंने बनाए थे वे क्या कर रहे थे, उछल कूद कर रहे थे। ब्राइट टोपाज वो किस तरह से थे, चमकीले पुखराज के समान, डेनिजेंस मीन्स निवासी थे, of a world of green means हरे भरे संसार के, हरे भरे संसार के जो है वे चमकीले पुखराज के समान क्या थे, निवासी थे। अब इसमें हमने आपको हिंदी अर्थ बताए थे तो आपको एकदम विस्तार से आपको समझाए थे कि जो है चमकीला पुखराज निवासी किसका है? Green, world of green means हरे भरे मैदान का जो है, हरे भरे मैदान के संसार का जो है निवासी है। तो हमने इसके आपको समझाया था प्यारे बच्चों, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि ब्राइट टोपाज की तुलना किससे किया गया है? बाघ से किया गया है। क्योंकि जो टोपाज होता है प्यारे बच्चों, टोपाज क्या होता है? एक एलोइस जो है एजेम होता है, एलोइस रत्न होता है, एक पीले कलर का, उसी पीले कलर का होता है जैसे बाघ का जो है क्या होता है, शरीर होता है, बाघ का आवरण होता है, तो उसी प्रकार से होता है। तो इसीलिए टोपाज की कंपेरिजन किससे कर दिया, कर दिया गया है प्यारे बच्चों, यहाँ बाघ से कर दिया गया है। तो बाघ किसके निवासी होते हैं? वर्ल्ड ऑफ ग्रीन के होते हैं, हरे भरे मैदान के होते हैं, हरे भरे मैदान मीन्स जंगल के होते हैं। तो मीन्स बाघ कहाँ के निवासी होते हैं? डेनिजेंस मीन्स होता है निवासी होना। बाघ कहाँ के निवासी हैं? जंगल के निवासी हैं, ठीक है। मीन्स उसने क्या किया हुआ है, अपनी जो एम्ब्रॉयडरी कर रही हुई है, जो कढ़ाई कर रही है, तो आवरण पे उस जो है उस पर्दा पर जो जिस पे आवरण इसे बाघ का जो है जिस पे फिगर बना रही हैं, ड्राउट कर रही हैं, तो मीन्स उन्होंने जो, जो उसमें दिखाया हुआ है तो उसमें हरा भरा मैदान दिखाया हुआ है और हरे भरे मैदान में जो है दिखाई हुई है बाघ को क्या कर रहा है, वहां प्रांस कर रहा है, उछल कूद कर रहा है। ये सारी चीजें एम्ब्रॉयडरी की हुई हैं प्यारे बच्चों, एक आवरण पे सारी चीजें उन्होंने आवरण जो है क्या किया है, एम्ब्रॉयडरी किया हुआ है, मीन्स कढ़ाई की हुई है। तो आगे देखते हैं, they do not fear, वे डर नहीं रहे हैं, फियर the main means व्यक्तियों से, बीनीथ the tree, जो पेड़ के नीचे व्यक्ति हैं वह उनसे डर नहीं रहे हैं। वो क्यों नहीं डर रहे हैं? हो सकता हो शिकारी हो तब भी जो है बाघ डर नहीं रहे हैं। दे पेस इन स्लीक, वे गतिमान है, मीन्स वे गति कर रहे हैं, चल रहे हैं, इन स्लीक मीन्स आकर्षक ढंग से। सिवालरिक, सिवालरिक मीन्स प्यारे बच्चों होता है बहादुरीपूर्ण, सिवालरिक मीन्स क्या होता है, बहादुरीपूर्ण। सर्टेनिटी मीन्स होता है निश्चितता के साथ, मीन्स वे आकर्षक तरीके से बहादुरीपूर्ण व निश्चित, निश्चितता के साथ क्या कर रहे हैं, गति कर रहे हैं, मीन्स चल रहे हैं। उस एम्ब्रॉयडरी पर, उस जो, जो उन्होंने कढ़ाई किया हुआ है उस स्क्रीन पर वे जो है बाघ क्या कर रहे हैं, हरे भरे मैदान में मीन्स जंगल बना हुआ है उसमें जो है वे क्या कर रहे हैं, उछल कूद कर रहे हैं, प्रांसिंग कर रहे हैं। तो प्यारे बच्चों ये था आपका जो है पैराग्राफ था, ये आपका फर्स्ट स्टेंजा था। अब इसी का हम लोग रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट Explanation देखेंगे। जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग देख लेते हैं इसका Reference Context Explanation किस प्रकार से हम लोग लिखते हैं। यहाँ देखिए प्यारे बच्चों आपका Flamingo poetry Poem-6 AuntJennifersTigersUPBoard English Class-12 Reference Context Explanation, YouTube आपका हो गया, Diamond Academic Classes आपके चैनल का नाम हो गया। तो देखिए आपका प्यारे बच्चों ये आपका जो है हो गया आपका पहला स्टेंजा। पहला स्टेंजा देखिए वही है ना कि Aunt Jennifer's Tigers लेकर के शिवालिक सर्टेनिटी तक दिया हुआ है ना। आज हम लोग उसी का जो है जल्दी से प्यारे बच्चों Reference Context Explanation जल्दी से देख लेते हैं। यहाँ से देखिए रेफरेंस में क्या लिखते हैं, आपको पता है रेफरेंस में पोएट का नाम लिखते हो और पोएम का नाम लिखते हो, मीन्स, अ, जिस पोएम से लिया गया है उस पोएम का नाम लिखते हो और उसके कवि कौन है, पोएट, उसके नाम लिखते हो। तो दोनों का नाम लिखते हो आप रेफरेंस में। इसे हिंदी में क्या कहते हैं, संदर्भ कहते हैं। संदर्भ में आप वही हिंदी में लिखते हो ना।
उसी प्रकार से आपको इंग्लिश में भी लिखना होता है प्यारे बच्चों। तो क्या हो जाएगा, this stanza has been taken, यह स्टेंजा लिया गया है फ्रॉम the poem means कविता से Aunt Jennifer's Tigers. कविता का नाम क्या है, पोएम का नाम क्या है, Aunt Jennifer's Tigers से लिया गया है। मीन्स यह स्टेंजा कहाँ से लिया गया है, Aunt Jennifer's Tigers से लिया गया है। कंपोज्ड बाय, और लिखा किसके द्वारा है, एड्रीन रिच, एड्रीन की रिच के द्वारा क्या किया गया है, यह लिखा गया है। तो प्यारे बच्चों ये हो गया रेफरेंस हो गया आपका, रेफरेंस ये हो गया, क्या हो गया, this stanza has been taken from the poem Aunt Jennifer Tigers composed by Adrienne Rich हो गया, ये आपका रेफरेंस हो गया। अब कॉन्टेक्स्ट में प्यारे बच्चों हम संदर्भ में क्या लिखते हैं, अब बात समझ लो संदर्भ में क्या लिखते हैं। संदर्भ में वो चीजें होती हैं जैसे किसके बारे में बात की गई है। संदर्भ मीन्स होता है वो कॉन्टेक्स्ट जो होता है, इसका हिंदी क्या है, संदर्भ है। संदर्भ में आप क्या लिखते हो, जिसके बारे में बात की गई हो वही जो है वहीं पर वही चीजें क्या होती हैं, संदर्भ में होती हैं, मीन्स वही चीजें कॉन्टेक्स्ट में आ जाएंगी। तो इस जो है स्टेंजा में किसके बारे में बात किया गया था प्यारे बच्चों, बाघ के बारे में बात किया गया था ना, वो फियरलेस है जो है किस तरह से एम्ब्रॉयडरी की हुई है, तो बाघ के बारे में बात की गई है इस स्टेंजा में ना, ठीक है। तो प्यारे बच्चों वही आपका कॉन्टेक्स्ट हो जाएगा। तो जल्दी से हम लोग देख लेते हैं कॉन्टेक्स्ट क्या है। इन this stanza means इस स्टेंजा में दी पोएट मीन्स कवि, एड्रीन रिच, एड्रीन रिच जो इसकी कवित्री है, is embroidering, वे क्या कर रही है, कढ़ाई कर रही हैं, आ टाइगर मीन्स एक टाइगर का, आना स्क्रीन मीन्स एक आवरण पर, एक आवरण पर वह क्या कर रही है, कढ़ाई कर रही हैं। इस स्टेंजा में कवित्री एड्रीन रिच जो है वह क्या कर रही है, एक आवरण पर जो है एक बाघ का, बाघ की क्या कर रही है, कढ़ाई कर रही है। एंड टेलिंग अस, हमें बताती हैं, टेलिंग, टेलिंग it's, और बताती हैं it's means इसके ब्रेव बिहेवियर मीन्स इसके बहादुरीपूर्ण व्यवहार को, और इसके बहादुरीपूर्ण व्यवहार को बताती हैं। तो प्यारे बच्चों ये हो, हो गया आपका कॉन्टेक्स्ट हो गया। कॉन्टेक्स्ट क्या हो गया, in this stanza the poet Adrienne Rich is embroidering a tiger on a screen and telling its brave behaviour. तो ये हो गया कॉन्टेक्स्ट। अब जल्दी से हम लोग Explanation देख लेते हैं, इसका Explanation क्या होगा जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग Explanation इसका देख लेते हैं क्या होगा, जल्दी से देखते हैं इसका देखते हैं। Aunt Jennifer's create a needle point, Aunt Jennifer बना रही है निडल पॉइंट मीन सुई की नोक से, that shows mean जो दिखाता है टाइगर स्लीपिंग, टाइगर क्या कर रहे हैं, उछल कूद कर रहे हैं, अक्रॉस the canvas means पूरे कैनवास पर, पूरे आवरण पर जो है उन्होंने इस प्रकार से बनाई हुई है निडल से जो है सुई से इस प्रकार से बना रही है कि सारे जो है जो बाघ हैं वे क्या कर रहे हैं, कैनवास पे, उस आवरण पर, उस पर्दे पे क्या कर रहे हैं, उछल कूद कर रहे हैं। Bright and vibrant, bright means चमकीले हैं, मीन्स उनके जो बाघ होते हैं कैसे होते हैं, चमकीले होते हैं ना, तभी तो जो है सेकंड लाइन उसमें सेकंड स्टेंजा इसीलिए तो प्रयोग किया गया था। ब्राइट एंड वाइब्रेंट मीन्स चमकीले और वाइब्रेंट है मीन्स जोशपूर्ण है, चमकीले और जोशपूर्ण है। लाइक टोपाज जेम्स किसके समान है, लाइक टोपाज जेम्स मीन्स जो है पुखराज रत्न के समान, पुखराज रत्न के समान वे चमकीले हैं। जिस प्रकार से पुखराज क्या होता है, ये एलोइस जो है जेम है और पूरी तरह से चमकीला होता है, शाइनिंग होता है, उसी तरह से बाघों को जो उन्होंने बनाया हुआ आवरण पर वे एकदम शाइनिंग है, शाइनिंग कर रहे हैं, मीन्स चमक रहे हैं। दी टाइगर्स लिव मीन्स बाघ रह रहे हैं within the green world of the canvas, उस जो कैनवास है, उस जो है आवरण है, उसके हरे भरे मैदान में वे बाघ वहां पर दिखाए गए हैं, मीन्स रह रहे हैं, अर्थात उस हरे भरे मैदान में उन्हें क्या किया गया है, दिखाया गया है। दे आर नॉट अफ्रेड, जो तीसरी चौथी लाइन प्रयोग किया गया था कि वह जो व्यक्तियों से अफ्रेड नहीं होते हैं, डरते नहीं है, इसी को हम क्या किए, सिर्फ अपने शब्दों में लिखे हुए हैं। और इस बात को दिमाग में बना लो कि Explanation में कुछ हमें अतिरिक्त नहीं लिखना होता है, जो उसमें है उसी को अपनी वर्डिंग में लिख दो, बस सरल शब्दों में उसे लिख दो जो है चारों जो लाइन में दिया गया है, आपका Explanation कंप्लीट हो जाएगा और कुछ में उसमें तीर नहीं मारना होता है। ठीक है, आगे देखते हैं। दे आर नॉट अफ्रेड, वे भयभीत नहीं है, ऑफ the main means उन व्यक्तियों से, स्टैंडिंग अंडरनीथ द ट्री, जो कहाँ पर खड़े हैं, पेड़ के नीचे खड़े हैं। वे बाघ जो है पेड़ के नीचे जो व्यक्ति खड़े हैं उनसे भयभीत नहीं है। हु आर आल्सो डिपिक्टेड, जिसे दिखाया गया है इन द इमेज मीन्स तस्वीर में, तस्वीर में मीन्स आवरण में, जिसे आवरण में दिखाया गया है कि पेड़ के नीचे जो है व्यक्ति खड़े हुए हैं और वो इनसे डर नहीं रहे हैं, मीन्स वे बाघ उनसे डर नहीं रहे हैं। यही तो तीसरे चौथे लाइन में प्यारे प्यारे बच्चों प्रयोग किया गया था ना, यही तो सीधे जो है प्रयोग किया गया था कि वे जो पेड़ के नीचे व्यक्ति खड़े हैं उनसे नहीं डर रहे हैं, तो वही तो हमने दिखा दिया आपको यहाँ पर। The tigers walk with certainly certainty, जो बाघ हैं वे पूरी निश्चितता के साथ क्या कर रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, मीन्स चल रहे हैं। शाइनिंग मीन्स चमकते हुए, एंड करेजियस मीन्स और बड़े साहसी रूप से, मीन्स वे किसी से डर नहीं रहे हैं, एकदम शाइनिंग और सर्टेनिटी के साथ क्या कर रहे हैं, चल रहे हैं, वॉक कर रहे हैं। तो प्यारे बच्चों ये हो गया आपका Explanation हो गया। Explanation में हमने कुछ नहीं किए हुए हैं, बस सारे वर्डिंग वही है, सिर्फ हमने सिंपल वर्डिंग का यूज किए हुए हैं, सारे भावार्थ सब कुछ वही है जो आपका चार लाइन का अर्थ था, बस हमने अपने वर्डों में बना के इसे लिख दिए हुए अपने शब्दों में। यही आपका Explanation कंप्लीट हो गया प्यारे बच्चों। इस ढंग से हम Explanation लिखते हैं। तो प्यारे बच्चों फिर से देख लो Explanation इसका क्या है। Aunt Jennifer's creates a needle point that shows tigers leaping across the canvas, bright and vibrant like Like topaz gems, the tigers live within the green world of the canvas. They are not afraid of the men standing underneath the tree, who are also depicted in the image. The tigers walk with certainty, shining and courageous. तो ये हो गया प्यारे बच्चों आपका Explanation हो गया, एकदम बेहतरीन छोटा सा Explanation बेहतरीन ढंग से किए हुए हैं प्यारे बच्चों। अब जल्दी से हम लोग देख लेते हैं इसके नोट के पॉइंट में हमने क्या लिखे हुए हैं। प्यारे बच्चों नोट कहीं नहीं लिखवाते हैं, कोई भी स्कूल वाले, कोचिंग वाले या फिर कहीं नहीं नोट के पॉइंट लिखवाते हैं, लेकिन हमने हमेशा से जब मैंने एग्जाम दिया था तब भी मैंने नोट के पॉइंट को लिखा था और नोट के पॉइंट को तब से मैं लिखा भी रहा हूँ। और क्योंकि नोट के पॉइंट से लिखने से जो है थोड़ा सा आपका और अट्रैक्टिव होता है। Explanation तक तो सभी करते हैं, नोट के पॉइंट मीन्स होता है कुछ विशेष चीज़ें जो आपको दिखानी है। नोट के पॉइंट में क्या होता है, विशेष चीज़ें आपको जो दिखानी होती हैं, तो इससे लिखने से थोड़ा सा आपका और जो है इंप्रेसिव बन जाता है, थोड़ा सा और आकर्षक बन जाता है प्यारे बच्चों। इसलिए नोट के पॉइंट को जरूर लिखा करो। नोट के पॉइंट में आप कुछ भी लिख दोगे चल जाएगा, मीन्स जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको समझ में लगे लिख दो चल जाएगा, लेकिन दिखाओगे तो आपको लगेगा कि हाँ कुछ अतिरिक्त है, सभी बच्चों से कुछ अतिरिक्त है। तो क्या हो जाएगा, नोट के पॉइंट में हमने क्या दिखाया है, दी पोएम एड्रेसेस, यह कविता क्या दिखाती है? दी कंस्ट्रेंट्स, किस प्रकार से बंदिश की गई है, किस प्रकार से जो है बंदिशें लगाई गई हैं। आप मैरिड लाइफ मीन्स किसके द्वारा, शादीशुदा जीवन के द्वारा। अब वुमेन एक्सपीरियंसेस मीन्स एक स्त्री किस प्रकार से अनुभव करती है, किस प्रकार से एक स्त्री, स्त्री जो है शादी के बंधन को जो है बंधन पे जो बंदिशें लगाई गई होती हैं उसको किस प्रकार से अनुभव करती है, इस पोएम में प्यारे बच्चों वही दिखाया गया है। इस पोएम में वही तो दिखाया गया था किस प्रकार से वो अनुभव कर रही है। वह इसीलिए तो जो टाइगर से अपने आप को कंपैरिजन की हुई थी। टाइगर पूरी तरह से स्वतंत्र है, पूरी तरह से बाघ स्वतंत्र है, लेकिन ये कहीं ना कहीं बंदिशों में बंधी हुई थी। जो उसके हाथों में जो है फिंगर में जो रिंग थी वो उसे बांधे हुई थी, चारों तरफ से उसे बांधे हुई थी, उसे शारीरिक रूप से पूरी तरह से, मेंटली रूप से तो नहीं बांध पाई थी, लेकिन शारीरिक रूप से पूरी तरह से वह अपने पति के बंधन में बंधी हुई थी। और उसको जो है उसको जो उसका पति है जो, जो कहता था उसी को करना पड़ता था। तो सारी चीज़ें जो अभी भी ये समाज में अभी भी चल रहा है, ये सेवेंटी परसेंट, अब तो जो थर्टी परसेंट लड़कियां जो है, लड़कियां जो जॉब करने लगी हैं या फिर जो अच्छे पोजीशन पहुंच गई हैं वे दब के नहीं रहती हैं, लेकिन अभी भी जो है सेवेंटी परसेंट ये सभी जगह है कि इस ये स्थिति का सामना करना पड़ता है। मीन्स जो पैट्रियार्की है, जो पितृसत्तात्मक देश बना हुआ है, उसका कहीं ना कहीं भुगतान भुगतना पड़ता है। तो प्यारे बच्चों ये चीज़ें अभी भी चल रही हैं। तो यही चीज़ों को दिखाया है, किसने दिखाया हुआ है? इस कवित्री ने दिखाया हुआ है। तो और किसके माध्यम से दिखाया हुआ है? आंट जेनिफर के माध्यम से बहुत बढ़िया ही चित्रण किए हुए हैं। वही पॉइंट मैंने क्या दिखा दिया है प्यारे बच्चों, नोट के पॉइंट में हमने दिखा दिया है किस प्रकार से एक स्त्री जो है आ, क्या करती है इस पोएम के द्वारा, किस प्रकार से एक स्त्री जो है शादी के बंधनों के बंदिश को जो है अनुभव करती है, वही चीज़ें इस पोएम के माध्यम से प्यारे बच्चों आपको दिखाई गई हैं। तो ये हो गया प्यारे बच्चों आपका जो है रेफरेंस हो गया, कॉन्टेक्स्ट हो गया, Explanation हो गया, एकदम बेहतरीन ढंग से मैंने बताने की कोशिश किए हुए हैं। एक एक सिर्फ करा रहे हैं क्योंकि प्यारे बच्चों आपके सिलेबस में नहीं दिया है, इसलिए बार बार कहते हैं जो है कि एक एक करा रहे हैं। हो सकता मैं एक इसलिए करा रहे हैं, छह ही आपको करना है, छह पोएम थी तो छह ही आपको करना, एक एक सब में कराए हुए हैं, तो इसलिए बहुत ज़्यादा भी नहीं था क्योंकि पहले सिलेबस में था, अब नया सिलेबस आपका आया है तो नए सिलेबस में तो नहीं दिया है, लेकिन हो सकता हो कुछ चेंजिंग कर सकते हैं, इनका कोई भरोसा नहीं है तो चेंजिंग कर सकते हैं, इसलिए प्यारे बच्चों हमने एक एक सब में करा दिए हुए हैं। तो आज की क्लास यहीं समाप्त करेंगे। हाँ, आपका ये समाप्त हो गया, रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट Explanation समाप्त हो गया है। अब इसके बाद इस पोएम की आपकी बची क्या है जो है, इसका रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट Explanation हो गया, सेंट्रल आइडिया हो गया, हिंदी Explanation हो गया। अब इस पोएम की क्या बची हुई है, क्वेश्चन आंसर बचे हुए हैं और स्टेंजा बेस्ड क्वेश्चन आंसर बचे हैं, कुछ क्वेश्चन आंसर इसके बचे हैं और स्टेंजा बेस्ड क्वेश्चन आंसर बचे हैं। प्यारे बच्चों दो क्लास में ये पोएम पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। तो उसके बाद ये पोएम ही नहीं, ये पूरी पोएट्री का सेक्शन ही आपका पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा।
तो अभी तक जो चीज़ें हो चुकी हैं उसके बारे में एक बार फिर से जान जाओ। अभी तक प्रोज का पांच चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, पोइट्री आपकी पूरी तरह से कंप्लीट हो गई है और कंप्लीट मीन्स दो लेक्चर में पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी, सभी पोएम कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद विस्तार का आपका तीन चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो जो भी आपका बचा हुआ है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट बनी है आपकी UP board class twelfth English new syllabus करके आपकी प्लेलिस्ट बनी है प्यारे बच्चों, उसमें सारी क्लासें आपको ए टू जेड सारी क्लासें मिल जाएंगी। स्टार्टिंग से लेकर के अब तक जितनी क्लासें हुई हैं सारी क्लासें आपको मिल जाएंगी, आप वहां से अपना पूरा कर लें। तो इन्हीं शब्दों के साथ आज की क्लास समाप्त करेंगे। और हाँ, लास्ट में जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे, क्लास टेन, क्लास ट्वेल्थ के सभी बच्चों में शेयर और करेंगे प्यारे बच्चों, ये आपकी जिम्मेदारी है। और यदि आप हमारे ब्लॉगिंग चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो सूरज यादव जौनपुर करके जिस तरह से लिखा गया है उसी तरह से आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे, आपको ब्लॉगिंग चैनल मिल जाएगा प्यारे बच्चों, आप वहां से भी मुझसे जुड़ सकते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए। लव you all प्यारे बच्चों।